भगवान विश्णु के मंदिरों के बाहर दर्वाजे पर अक्सर आपने दो मूर्तियां देखी होंगी। कौन हैं ये दोनों जो भगवान के मंदिर के बाहर खड़े पहरेदारी करते रहते हैं। ये दोनों कोई और नहीं भगवान विश्णु के पारशद और वैकुंठ के दवारपाल जय और विजय हैं। जय और विजय ने ऐसा क्या किया कि उनको साक्षात नारायन के समीप वैकुंठ में रहने का सवभाग्य प्राप्त हुआ। सूत्रधार में आज की कहानी में हम सुनेंगे जय और विजय के पूर्वजन्व की कथा। क्षीर सागर में त्रिकुट नाम एक विशाल परवत था। उसकी उचाई आस्मान को छूती थी और सोने और चांदी से भरी तीन उची चोटियां थी। परवत के जंगल में नाना प्रकार के जीव जन्तू विचरण करते थे। उस जंगल में अनेक नदियां और सरोवर भी थे। जंगल में अनेक जीव जन्तूओं के बीच एक विशाल काय मदमस्त हाथी भी रहता था। वे अत्यंत शक्तिशाली और जंगल के समस्त हाथियों का राजा था। सभी हाती उसके पीछे जुंड में रहते थे और जंगल के बड़े से बड़े हिंसक पशु भी उससे डरते थे। उसके संद्रक्षन के बज़े से जंगल के छोटे जानवरों जैसे कि लंगूर, हिरन, खरगोश, नील गाय, इत्यादी को कोई हानी नहीं पहुचा सकता था। गजराज की कुरूपा चलते सभी जीव बिना किसी भय के जंगल में विचरन करते थे और कोई भी उनको किसी प्रकार की हानी नहीं पहुचाता था। एक दिन जोरों की धूप और गर्मी से बचने के लिए गजराज ने त्रिकुट परवत की तराई में स्थित सरोवर के शीतल जल द्वारा अपनी प्यास भुझाने के उद्देश से उसमें प्रवेश किया। पहले तो गजराज ने सरोवर के जल से अपनी प्यास बुझाई और उसके बाद अपनी सूंड में पानी भर-भर कर जलक्रिडा करने लगा। उसी सरोवर में एक बलवान ग्राह यानी मगरमच भी रहता था। ग्राह को गजराज की उनमत जलक्रिडा पर अत्यंत क्रोध आया और उसने गजराज का पहर अपने मुह में दबा कर उसे सरोवर के अंदर खीच लिया। ग्राह के पहर अपना पैर चुड़ाने की बहुत कोशिशें की परंतु सभी नाकाम रही। बलकि ग्राह के दात गजराज के पैर में अंदर तक गड़ते जा रहे थे। गजराज के पैर से होने वाले रक्त प्रवा से सरोवर का पानी लाल होने लगा था। इस प्रकार रक्त बहने से गजराज धीरे धीरे कमजोर पड़ता जा रहा था। अंततह गजराज को लगा अब ग्राह के हातों परास्थ हो जाएगा और ऐसी असाय अवस्था में उसने सरोवर से कमल का पूल अपनी सुंड में लेकर सुंड उपर उठा कर पूरे मन से नारायन श्री विश्नुजी को याद किया। गजराज के अंतरमन की पुकार सुनकर नारायन तुरंथ ही गरूड पर सवार होकर उसकी मदद करने आ पहूंचे। उन्होंने देखा कि गराह ने गजराज को पूरा पानी के अंदर खीच लिया है और उसकी सुंड में लिया हुआ कमल का फूल केवल पानी के उपर है। नारायन ने तुरंध ही अपनी शक्ती से गज और ग्राह को पानी से बाहर खीच लिया और अपने सुदर्शन से ग्राह के मुह से गजराज का पैर छुडवाया। इस प्रकार नारायन ने ग्राह को मुक्ति प्रधान की और गज की रक्षा की। नारायन ने दोनों गज और ग्राह को अपने पार्षदों में सम्मेलित किया और यही दोनों अपनी पशुयोनी से मुक्त होकर वैकुंट के द्वारपाल बन गए और जय विजय के नाम से प्रसिद्ध होए। और भी पवरानिक प्रसंग प्रस्तुत करते रहेंगे।